क्या बाबा रामदेव जेल जाने वाले हैं? और उनके साथ बालकृष्ण भी जेल जाएंगे? यह सवाल इसलिए, क्योंकि उन्होंने ऐसी एक बड़ी गलती कर डाली है कि सुप्रीम कोट को रामदेव सौरी कहते कहते ठक गए हैं, लेकिन सुप्रीम कोट ने रामदेव की स्विकार ही नहीं किया नमस्कार मैं हूँ आपके साथ थर्श भारद आज आप दिख रहे हैं श्रेष्ट भारत योग गुरू बाबा रामदेव और पतंजली आयुरवेद के M.D. बालफृष्ण को सुप्रीम कोट से उस समय बड़ा जटका लगा जब सुप्रीम कोट ने माफी मांगने वाले उनके हलप नामे को स्विकार करने से ही इनकार कर दिया दरसल देश की सरवोच अदालत ने रामदेव पर कानून का उलंगन करने की बात तो कही लेकिन साथ ही पतंजली आयुरवेद के खिलाफ कारवाई ना करने को लेकर उत्राखंड सरकार की आलोचना भी कर डाली तो चलिए सबसे पहले आपको मामला बताते हैं कि आखिर मामला क्या था जिसके लिए सुप्रीम कोट ने रामदेव की माफी को भी अस्वीकार कर दिया और अब इस मामले में रामदेव जेल भी जा सकते हैं दरसल इंडियन मेडिकल एस्वीशन ने अगस्ट 2022 में सुप्रीम कोट में कियाज का दार की थी पतंजली ने एक विज्यापन दिया था जिसमें कहा था कि एलोपैथि फार्मा और मेडिकल उध्यूग द्वारा गलत फैमियों से खुद को और देश को बचाएं बापर रामदेव ने एलोपैथि को बेवकूफ और दिवालिया विज्यान कहा था रामदेव ने कहा था कि एलोपैथिक दवा कोविड-19 से होने वाली मौतों के लिए जिम्मेदार है जिसके बाद इंडियन मैडिकल एस्सेशेशन कोट पहुच गया और रामदेव के खिलाफ केस कर डाला दरसल इस मामले पर पहले सुनवाई 21 नमंबर 2023 को हुई थी सुनवाई के दौरान जज ने पतंजली को ये दावा करने के लिए चेताब नहीं दी थी कि उनके उत्पात बिमारियों को पूरी तरीके से ठीक कर सकते हैं इसके अलावा प्रतेक उत्पात पर एक करोड रुपे का जुर्माना लगाने की भी धमकी दी थी वहीं इस मामले में रामदेव के वकील ने कोड से कहा था कि किसी भी कानून का उलंगन पतंजली ने नहीं किया है जिसके बाद कोड में सुनवाई कुस दिनों के लिए टेल गई थी लेकिन उसके बाद 15 जनवरी 2024 को सुप्रीम कोड को जूटे और भ्रामक विध्यापनों को लेकर एक गुमनाम पत्र मिला इस पर ध्यान देते हुए 27 फरवरी को जस्तिस हिमा कोली और एसन नुदीन अमानुनुलाह कि पीठ ने पतंजली आरुवेद और इसके MD अचारे बालुक्रिष्ण को आदेशों का उलंगन करने और कम्पनी के उत्पादों के साथ बीमारियों के इलाज के बारे में भ्रामक दावों का प्रचार करने के लिए अवमानना नोटिस जारी कर दिया वही रामदेव के साथ साथ सरकार से भी इस मामले पर जवाब मांगा गया साथ ही अदालत में पतंजली उत्पादों के किसी भी अन्विज्यापन या ब्रांडिंग पर अगले आदेश तक प्रतिबंद लगा दिया लेकिन जब हाल ही में 19 मार्च को अदालत को बताया गया कि अवमानना नोटिस का जवाब रामदेव ने दाखिल ही नहीं किया तो उसके बाद कोट ने बालकृष्ण और रामदेव को ओट में हाजिर होने का आदेश दे दिया यानि आप कोट के अंदर आईए इसके बाद 21 मार्च को बालकृष्ण ने भ्रामक विज्यापनों के संबढ़ में सुप्रीम कोट में माफी नामा दाखिल किया जिसे कोट ने खारिच कर दिया यानि इससे स्विकार नहीं किया इस दोरान अदालत ने रामदेव और बालकृष्ण की कड़ी आलोचना की और उनकी माफी को जुबानी दिखावा बताया और कहा कि रामदेव सर्फ दिखावा कर रहे हैं वो भी माफी को लेकर सुप्रीम कोट ने कहा हम इसे स्विकार करने से इंकार करते हैं हम इसे जान बूच कर किया गया उलंगन मानते हैं यानि रामदेव ने लोगों से जूट बोला और भ्रामक विध्यापन के जरिए लोगों को बेवकूप बनाया इतना ही नहीं सुप्रीम कोट ने ये भी कहा कि रामदेव उन सभी लोगे के बारे में आखिर क्या कहेंगे जिन्होंने बिमारियों को ठीक करने वाली बताई गई पतंजली दवाओं को खाया जिन बिमारियों को ठीक नहीं किया जा सकता आखिर रामदेव ने ऐसा सिर्फ पाइदा कमाने के लिए किया यानि सुप्रीम कोट काफी सक्ति दिखा रहा था जिसके बाद अब ये सवाल उठ रहे हैं कि रामदेव की माफी तो सुप्रीम कोट ने स्विकार नहीं की यानि रामदेव सुरी कहते रह गए लेकिन सुप्रीम कोट ने उसे नहीं माना और उसे नहीं स्विकारा लेकिन क्या आगे आने वाले समय में अब बाबा रामदेव की गिरफतारी हो सकती है या फिर नहीं जिसका जवाब श्रेष्ट भारत आज आपको दे देता है और इसको लेकर कानून क्या कहता है वो भी हम आपको बता देते हैं दर्चल और श्रजी उपचार अधिनियम 1954 के तहट भ्रामक विज्यापन प्रकाशित करने पर पहली बार अपरात के लिए 6 महिने तक की कैद हो सकती है दूसरी बार अगर अपरात किया जाए तो दूसरी बार अपरात करने पर कारावास की अवधी 1 साल तक बढ़ सकती है वयू भोक्ता संग्रक्षण अधिनियम 2019 CPA की धारा 89 में कहा गया है कि कोई भी निर्माता अगर गलत या भ्रामक विज्यापन बनाता है तो उसे 2 साल का कारावास और 10 लाक रुपे तक का जुर्माना लगाया जा सकता है जिसे 5 साल तक बढ़ाया भी जा सकता है साथी जुर्माने की राश्ची को 50 लाक रुपे तक भी बढ़ाया जा सकता है यानि कानून ही कहता है कि रामदेव को आगे आने वाले समय में जेल हो सकती है फिलाल अब इस मामले में अगली सुनवाई 16 अपरेल को होगी जब ये पता चल पाएगा कि रामदेव जेल जाएंगे या फिर नहीं जिसकी जानकारी सबसे पहले श्रेष्ट भारत आपको देगा इसलिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे ये श्रेष्ट भारत